बच्चों, आज हम पढ़ने जा रहे हैं हमारा बायोम का, डेजर्ट बायोम का अगला भाग। इससे पहले हम पढ़ चुके हैं डेजर्ट बायोम के रेगिस्तान का जो बायोम है उसके अनुकूलन के बारे में हम पढ़ चुके हैं, जिसमें हमने देखा कि इनके अंदर जो है कुछ अनुकूलनताएं पाई जाती है। वाटर कंजर्वेशन यानी जल के संरक्षण के लिए, वाटर ऑब्टेनिंग पानी की प्राप्ति के लिए, और हमने इसके दो और थे पार्ट, एक तो हीट टॉलरेंस, तीसरा ऊष्मा की सहनशीलता, और चौथा इसका भाग है प्रोटेक्शन। तो आज हम पढ़ने जा रहे हैं इसमें ऊष्मा की सहनशीलता। ऊष्मा की सहनशीलता, जैसे कि हम जानते हैं कि मरुस्थलीय प्राणी जो है अत्यधिक ऊष्मा से अपना बचाव करने में सक्षम होते हैं, क्योंकि इनमें जब गर्मियाँ होती है तो वायु का जो तापमान है वो कितना हो जाता है, 45 डिग्री सेंटीग्रेड और इससे भी ज़्यादा हो सकता है, और रेत का जो तापमान है वो 57 से 58 डिग्री होता है। तो उस परिस्थिति में जो है इनको अपने शरीर के अंदर या फिर जो है कुछ वातावरण के अंदर कुछ मॉडिफिकेशन या फिर कुछ एडप्टेशन इनके अंदर पाए जाते हैं, अनुकूलनताएं, जिससे ये जो है उस वातावरण के अंदर जो है अपने आप को सुरक्षित महसूस करते हैं। तो इसमें क्या-क्या पाए जाते हैं? एक तो प्रोटेक्टिव आर्मर, यानी इनके ऊपर जो है एक सुरक्षात्मक आवरण पाया जाता है, इनकी शरीर के ऊपर जो है एक सुरक्षात्मक आवरण पाया जाता है, जिससे ये ज़्यादा जो हीट है उसको जो है बचाव कर सके उससे। किस रूप में पाया जाता है? शल्क पाए जाते हैं, उनके ऊपर कांटे पाए जाते हैं, और ये डर्मल स्क्यूट जो है उसके ऊपर स्किन के ऊपर एक रचना पाई जाती है जो कि इनको सुरक्षात्मक आवरण प्रदान करती है। फिर प्रेजेंस ऑफ लॉन्ग लेग, इनके अंदर जो है लंबी टांगे पाई जाती है। टांगे जो है इनका साइज जो है काफ़ी लंबा होता है, क्योंकि जब ये तेज़ चलते हैं तो ये टांगे क्या करती है, इनकी बॉडी को मिट्टी से जो कि गर्म हो जाती है उससे ऊपर रखती है, तो बॉडी जो है आ, मिट्टी से जो उसका डायरेक्टली जो है कांटेक्ट नहीं होता, संपर्क नहीं होता, और इनका किससे बचाव हो जाता है, हीट से। जैसे ऊँट की जो है टांगे काफ़ी लंबी लंबी पाई जाती हैं। एब्सेंस ऑफ एडिपोज लेयर, फिर क्या है एब्सेंस ऑफ एडिपोज लेयर, यानी एडिपोज स्तर की अनुपस्थिति। तो सामान्य प्राणियों में तो क्या है, एडिपोज जैसा एक लेयर पाई जाती है, आ, किसके नीचे, स्किन के नीचे, त्वचा के नीचे, जो कि इन जो है प्राणियों में नहीं पाई जाती है। ऊँट है, जैसे ऊँट का जो ऊपर वो पाया जाता है, कुबड़ पाया जाता है, उसमें केवल फैट लेयर जो है वो एकत्रित रहती है, जो कि ऊष्मा को शरीर के बाहर निकालने में, वहन करने में सहायक होती है। फिर है एक एस्टिवेशन। एस्टिवेशन कुछ जो प्राणी हैं वो बहुत ज़्यादा अगर गर्मी हो जाती है तो वो क्या करते हैं, अपने आप को जो है कहीं छुपा लेते हैं किसी ऐसी जगह जहाँ पर वो लंबे समय तक या तो वहीं पर पड़े रहें। तो जैसे बिलकारी, बिल के अंदर जो है क्या करते हैं, एकदम इनएक्टिव होकर के वो रहते हैं, जिससे क्या होती है उनकी ऊर्जा भी खर्च नहीं होती है और वो अपना वो जो समय है उसको आसानी से निकाल पाते हैं। जैसे कंगारू रैटर पॉकेट माइस माइस है, तो ये जब ज़्यादा जो है गर्मी हो जाती है तो ये उसके अंदर जो है बिलों के अंदर जा कर के एकदम इनएक्टिव निष्क्रिय जो अवस्था के अंदर पाए जाते हैं। फिर है टॉलरेंस अगेंस्ट डिहाइड्रेशन, यानी पानी नहीं है वहाँ रेगिस्तान में और इन्हें अपने आप पानी को जो है क्या करना है, बचाना है, स्टोर करके रखना है। तो सामान्य प्राणियों में क्या है, ट्वेंटी परसेंट तक तो डिहाइड्रेशन हो जाने पर क्या उनकी जो है संभावना रहती है कि वो एकदम से डेथ वाली जो आ जाती है स्थिति। लेकिन यहाँ पर फोर्टी परसेंट तक अगर डिहाइड्रेशन भी है तो ये उनके प्रति जो है क्या है, सहनशील होते हैं। और एक जैसे हम जानते हैं कि रेगिस्तान के अंदर कैसा है, बरोइंग नेचर होता है इनका। बरोइंग नेचर यानी बिलकारी। तो एनिमल्स जो है क्या करते हैं, बिल के अंदर जो है घुस जाते हैं, जो कि नम होते हैं और ठंडे होते हैं। और दिन के समय तो क्या है, ये अंदर बिल में रहते हैं, क्योंकि उस समय जो इनकी एनर्जी ज़्यादा खर्च होती है और ठीक है, इनएक्टिव हो जाते हैं दिन के समय, इनको ज़्यादा ज़रूरत होती है एनर्जी की, तो इसलिए ये जो है दिन में बिल में रहते हैं और रात के अंदर जब टेम्परेचर कम हो जाता है तब ये बाहर निकल कर ये एक्टिव हो जाते हैं। फिर हमारा नेक्स्ट है, चौथा जो हमारा है क्या है, प्रोटेक्शन यानी सुरक्षा। तो इस मरुस्थल में जो है क्या है, बहुत सारी गर्मी है, बहुत ज़्यादा जो है पानी की कमी है, टेम्परेचर बहुत ज़्यादा है, धूल भरी आंधियाँ भी बहुत हैं। तो इन सब समस्याओं से तो ये इनके अंदर पाए जाते हैं अनुकूलन सामना करने के लिए। लेकिन कुछ और भी कुछ अगर प्रतिकूल परिस्थितियाँ हैं तो उनसे बचने के लिए भी इनमें अनेक प्रकार के जो है कुछ सुरक्षात्मक जो है अनुकूलन पाए जाते हैं। जैसे नॉस्ट्रल्स, नॉस्ट्रल्स या जिसको हम कहते हैं नासा छिद्र। तो अधिकांश जो है डेजर्ट के जो एनिमल्स हैं इनमें नॉस्ट्रल्स कैसे होते हैं, बहुत छोटे होते हैं या एक वॉल्व जैसी संरचना से युक्त होते हैं, स्मॉल होते हैं नॉस्ट्रल्स, जिनसे क्या होता है इसमें आ, कि आँखों के बंद होने से इनके जो है नॉस्ट्रल्स भी क्या करें, बंद हो जाते हैं। तो कम जो है उसमें से पानी जो है इनके बाहर निकलता है नॉस्ट्रल से। आईलिड्स, आईलिड्स यानी आँखों की पलकें, तो आँखों के पलकों में भी रूपांतरण पाए जाते हैं कि इनकी आँखों को बंद करने के बाद भी जो इनकी दृष्टि पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता है।
एक एनिमल है माबुया। माबुया एनिमल जो है, इसमें क्या होता है, माबुया में नीचे की जो पलकें इसकी बड़ी होती हैं और कुछ पारदर्शक जैसी होती हैं। तो ये एक क्या कवरिंग का काम करती है और कौन सी झिल्ली? निक्टेटिंग मेम्ब्रेन, निमेशक जो है झिल्ली, उसका जो है ये कार्य करती है, जिससे कि तेज जो आंधियाँ चलती हैं उनसे जो है इनका बचाव हो जाता है। तो छिपकली की भी जैसे आंखों के नीचे की जो पलकें हैं बढ़ कर के और ऊपरी पलकों के साथ में चिपक जाती हैं, ठीक है। लेकिन इनकी जो है पारदर्शी होती है तो इसलिए इनकी साइट पर या दृष्टि पर जो है कोई ऐसा प्रभाव नहीं होता है। कान के ऊपर रोम की उपस्थिति, तो मरुस्थलीय प्राणियों के जो है कानों के ऊपर रोम जैसी एक स्ट्रक्चर जो है पाया जाता है, जैसे फ्राइनोसोमा है, इनके अंदर जो है क्या है एयर अपर्चर पाया जाता है। तो इनमें और इनके अंदर सुनने की क्षमता जो है रात के अंदर बहुत ज़्यादा हो जाती है। पैडल लेग्स, लंबी टांगें होती हैं इनकी, गद्देदार जो है पैर होते हैं, तो जिसकी वजह से जो है चलने के अंदर जो है इनको थोड़ी सी मिट्टी के अंदर चलने के अंदर इनको सहूलियत होती है। फिर स्प्रिंग कवरिंग ऑफ बॉडी, शरीर पर जो है स्पाइनी कवरिंग, सॉरी शरीर के ऊपर कांटों की जो है एक कवरिंग पाई जाती है, स्पाइनी कांटों का एक आवरण पाया जाता है, जिससे जो है ये एक बचते हैं दूसरे जो है एनिमल से। फ्राइनोसोमा है जैसे, तो इसके पृष्ठ पृष्ठ जो सतह है उस पर एक कांटों का आवरण प्रेजेंट होता है। मरुस्थलीय एनिमल्स के अंदर विष ग्रंथियां भी पाई जाती है, जिससे ये अपनी सुरक्षा करते हैं। इनके अंदर कुछ सेंस ऑर्गन्स पाए जाते हैं, विकसित जो है संवेदी अंग पाए जाते हैं, जिससे ये सूंघने की या देखने की या सुनने की जो है ये सारे जितने भी सेंस ऑर्गन्स हैं ये ज़्यादा इनके अंदर विकसित हो जाते हैं, जिससे ये अंधेरे में भी देख पाते हैं और रात में जो है सुनने की इनकी क्षमता भी बढ़ जाती है। इनके टिम्पैनिक जो बुल्ला है वो भी बड़ी होती है। प्रोटेक्टिव कलरेशन, जैसे कि आ, हमने कहा कि अपनी जो है ये कलर चेंज कर लेते हैं। प्रोटेक्टिव कलरेशन, त्वचा का रंग जो है मिट्टी के उसके समान हो जाता है, मिट्टी के टीलों के समान हो जाता है, जिससे कि आसानी से ये पहचानने में नहीं आते हैं। तो दूसरे जो प्रेडेटर्स हैं, जो इनके शत्रु हैं, उनसे जो है बचने में जो है ये सहायक होते हैं। और कुछ मरुस्थलीय प्राणियों में रंग बदलने की भी क्षमता पाई जाती है। तो हमारा ये डेजर्ट का डेजर्ट जीनोम जो है ये पहला जो है हमारा बायो ये कंप्लीट होता है।